हालो वेलकम टू माई यूटुब चनल स्टोई अप और आज के इस वीड़े में अंटर्टेन्मेंट की निव्स हम आपके दिए रिवलेयर लाते रहते हैं और आज हम बात करने वाले हैं अमिताब बच्चन की बाग करेंगे ही जो उनकी एक मूवी आई थी जिनका नाम था पाग और उस रोल को निभाने के लिए अमिताब बच्चन ने फिल्मे में अपने किरदार के लिए एक जवर्जस्ट ट्रांसफर्मेशन किया था कई एक्टर्स ने फिल्मों के लिए जवर उनसे यह यहां बताते हैं है अब बताते हैं करना पड़ना प्रनातं स्पूर्दाव बच्चन की कह साल पहले फिल्म आई थी पाप इसमें बिग्बी ने औरों का रोल निबाया था जिससे प्रोजेरिया नामक विम्धीर विमारी होती है और उसकी उम्र तो सिर्फ 12 साल की ही होती है लेकिन अपनी उम्र से कई गुना जादा बड़ा दिखाई देता है फिल्म में बिग्बी का लोग देखकर फैन्स हैरान हो गए थे और दूसरी फिल्म है यहाँ पर शारुखान के फैन फिल्म में एक 24 साल के फैन का रोल निबाया जो बॉना है इसके अलावा इसमें वो सुपरस्टार आरेन खन्ना भी बने है एक ही समय में दू अला गला गला बुलने माना आसान बात नहीं होता है लेकिन शारुख ने बहुत वक्तुवी से इसे पूरा किया तो कि दीपका पादुकौन के फिल्म आई थी दोजार वीच में छपाग जिया ब्रियल कटना पर अधारिक थी या एसे डाटेक साइवर सर्वाइवर की स्टोरी थी इसे मे नमाजुदीन सिद्धिकी के एक मुवी आई थी अपने लाइफ में कई हिट फिल्में दी है नमाजुदीन सिद्धिकी ने कुछ समय पहले ही उनको फिल्म से अड़ी आई थी जिसमें उन्हें ट्रांस जेंडर का रूल निवाया था इसके लिए अक्टर ने साड़ी हैवी जेले भी पहनी थी और नमाज को मेकप करने के लिए कम से कम तीन गंटे का यहां पर टाइम लगा था राजकुमार राव की विए एक फिल्म आई थी जिसका नाम था रावता उसमें क्या जवरज़र ट्रांस्फार्मेशन किया गया है इस लुप के लिए राजकुमार फिल्म आई थी शारवड़ी बाग जिनके क्यूट और ग्लैमरिस अंदाज को फैंस काफी जड़ा पसंद भी करते हैं लेकिन फिल्म मुंजया के दौरां उन पर मुंजया आ जाता है उसके बाद उनका जो लुक वो काफी दाराना है और लुक के लिए उन्हें पांच जामें बना रहा है और अगली खबर आपको बताते हैं बंपर कमाई पर बॉक्स आफिस को रोशन कर जिकी हैं यह आठ फिल्म है आज भी उन्हें देखने से नहीं बढ़ता है जिए आप दिवाली पर लंबी चुटिया होती है और इस मौके पर पूरा फायदा मेकर्स उठ आते हैं 990 के दर्शक से हम तक कई फिल्में दिवाली की मौके पर रिलीज हुई है जिन्हों ने बॉक्स आफिस पर जम कर कमाया लेकिन कई को कलेश की चक्कर में बारी नुक्सान भी उठाना पड़ा दिवाली का जवहार सभी के लिए बेहत खास होता है ये तिवार मेकर्स के लिए भी बेहत खास होता है क्यों दिवाली पर लंबी चुटिया होती है और इस मौके पर पूरा फायदा मेकर्स उठाते है 90 के दर्शक से अब तक कई फिल्में दिवाली की मौके पर रिलेज वी लेकिन कई को कलेश की चक्कर में भारी नुकसान भी उठाना पड़ा इस साल याई 2024 में दिवाली पर अजय देकिन की सिंगम रिटर्न्स और कार्शिक कारें की बुल्ब लिया त्री ये दोनों एक नॉम्बर को थेटर में दस्तक देने वाले हैं और आपको बहुत ज़्यादा पसंद भी आने वाले हैं अंदाज अपना अपना ये भी जो है और टाइम सबका फेवरेट रहा है फिल्म सुहाग ये भी फिल्म बहुत एसा सुबरेट साबित हुआ था क्योंकि आज भी लोग इसे देखते हैं अगली फिल्म में राजा हिंदुस्तानी निस उचांदी में रिलीज जी दे राजा हिंदुस्तानी अमरिकान और कैश्मा का कुर्वी जोडी ने सभी को दीवाना बन कर दो दो एंदुस्तानी ने सब्सक्राइब को दो एंदुस्तानी थार इस देखते हैं विल्म में राजा हिंद।